आज के टाइम में सबसे बेस्ट जो है तरीका है इंस्टेंट क्रेडिट लिमिट लेने का इंस्टाक्रेड से, और ये क्रेडिट आप इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी वेबसाइट के ऊपर जहां पे आप प्रोडक्ट को बाई करके ईएमआई के रूप में पेमेंट कर सकते हैं। जैसा कि आपने थंबनेल देखा, इस वीडियो को एंड तक देखिए। आप इंस्टाक्रेड लिमिट सिर्फ अपने आधार और पैन कार्ड के ऊपर इंस्टेंटली मिनटों के अंदर ले सकते हैं। इनफैक्ट आपको आधार और पैन कार्ड भी अपलोड करने की ज़रूरत नहीं होगी। इस वीडियो को एंड तक देखिए और लाइव स्टेप के साथ पूरी जानकारी देने वाला हूं, किसी तरीके का जो है डाउट नहीं रहेगा आपको। और आपको बता दूं कि इस इंस्टाक्रेड से जो भी क्रेडिट लिमिट आपको मिलता है उसे आप अमेजोन, फ्लिपकार्ट के अलावा कई ऐसे और भी वेबसाइट्स हैं जहां पे इजीली इस्तेमाल कर सकते हैं और बहुत ही आसान ईएमआई में रीपेमेंट कर सकते हैं। प्रोसेसिंग फ़ी भी आपको नहीं देना होता है। तो बस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। दोस्तों, अगर आपको अचानक से पैसों की ज़रूरत पड़ जाए, सिंपली अपना फ़ोन उठाइए, गूगल पे जाइए और सर्च करिए आधार से लोन डॉट कॉम। सिर्फ आधार से लोन डॉट कॉम सर्च करना है आपको, वेबसाइट आपको दिख जाएगा। सिंपली इस वेबसाइट के ऊपर जाना है और यहाँ पे आपको कई एक ऐसे इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी जिनकी मदद से आप बिना किसी इनकम प्रूफ, बिना किसी सैलरी स्लिप, सिर्फ आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट के ऊपर Instant loan ले सकते हैं। यहाँ पे आपको कई अलग-अलग लोन डिटेल्स मिल जाती हैं, जैसे कि instant loan application, personal loan, credit card के बारे में, होम लोन के बारे में, बिजनेस लोन के बारे में। इवन अगर आप एक स्टूडेंट हैं फिर भी loan ले सकते हैं। तो फटाफट जाइए, गूगल करिए आधार से लोन डॉट कॉम, इस वेबसाइट के ऊपर आइए और यहाँ पे आपके लिए डेली नया कुछ आपको देखने के लिए ज़रूर मिल जाएगा। दोस्तों, InstaCred EMI card apply करने से पहले आपको मैं बता दूं कि इसके फ़ायदे क्या हैं। हालांकि इसके लिए मैं किसी भी तरीके का प्रचार और प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, बस आपको जानकारी प्रोवाइड करना हो जो कि आपको ज़रूर जानना चाहिए अगर आप इस InstaCred credit EMI card को जो है अप्लाई कर रहे हैं। सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट जो है फीचर्स है जो कि है बिना किसी प्रोसेसिंग फ़ी के आपको यहाँ पे loan मिल जाता है। कहीं पे भी जब आप प्रोडक्ट बाई करते हैं तो आपको उसके ऊपर अलग-अलग प्रोसेसिंग फ़ी भी देने होते हैं, हालांकि वो ईएमआई के रूप में होता है। इसके अलावा दूसरा जो इम्पोर्टेंट फीचर है वो ये है कि किसी भी तरीके का ज्वाइनिंग फ़ी भी नहीं देना होता है। जितने भी सारे आपको ईएमआई कार्ड्स मिलते हैं उनमें से मैक्सिमम कार्ड्स के आपको ज्वाइनिंग फ़ी देने होते हैं जो कि सालाना आपको पे करना होता है। इनिशियली 500 से 1000 रुपीज़ तक का भी ज्वाइनिंग फ़ी रहता है। InstaCred EMI card के ऊपर किसी भी तरीके का ज्वाइनिंग फ़ी आपको नहीं देना होता है। लाइव स्टेप अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक देखिएगा। साथ ही ये कार्ड सिर्फ केवाईसी डॉक्यूमेंट के ऊपर इंस्टेंटली ऑनलाइन मिल जाता है, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी डॉक्यूमेंटेशन करने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें ऑनलाइन करना है, कंप्लीटली डिजिटल है और इंस्टेंटली मिनटों के अंदर में ये एक्टिवेट हो जाता है। इसके अलावा इंडिया के किसी भी कोने से आप InstaCred EMI card को अप्लाई कर सकते हैं फ़ोन से घर बैठे। किसी भी तरीके का एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंटेशन नहीं करना होगा, यानी कि इनकम प्रूफ, सैलरी स्लिप या फिर किसी और तरह का गारंटी पेपर।
साथ में जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप यहाँ पे loan लेते हैं तो आपको लगभग पाँच लाख रुपए तक का लिमिट मिल जाता है, जिसका इस्तेमाल आप आसानी से कर सकते हैं। रीपेमेंट करने के बाद एज यूजुअल फिर से यूज कर सकते हैं। Overall InstaCred consumer durable loan provide करता है, जिससे कि आप लगभग जितने भी सर्विसेज हैं, जैसे कि अपैरल या फिर गारमेंट कह लीजिए, या फिर स्मार्टफोन बाई करना हो, गजेट्स बाई करना हो, या फिर मेक माई ट्रिप से एयर टिकट लेना हो, ये सभी चीज़ें आप इस कार्ड की मदद से कर सकते हैं। तो आइए लाइव स्टेप अप्लाई करके देखते हैं। तो आपको इंस्टाक्रेड एप्लीकेशन फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टाक्रेड आप सिंपली गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाकर सर्च करेंगे तो एप्लीकेशन मिल जाएगा। ये फ्लैक्स मनी का एप्लीकेशन है। जैसे कि देख पा रहे हैं, सबसे पहला स्टेप आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई करना है। मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डालना है और उसके बाद आपको अपना OTP के जरिए वेरीफाई करने के बाद नेक्स्ट स्टेप जाना है। और यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे हैं, आपको अपने कार्ड एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए डिटेल्स देनी है। जैसे कि आपका कोई एग्जिस्टिंग ईएमआई पहले से चल रहा है, आप उसे यस और नो में कंफर्म कर सकते हैं। क्या आपके पास कोई क्रेडिट कार्ड है, उसे भी आप यस नो में कंफर्म करेंगे। क्या आपने इससे पहले कोई loan लिया है, उसे भी आप कंप्लीट करेंगे। और उसके बाद आपको अपना पिन कोड डालना है जो आपके आधार में मेंशन है। आप सिंपली वो पिन कोड यहाँ पे डालेंगे इस एलिजिबिलिटी जो है चेक करने के लिए। अब check Insta card EMI eligibility पे क्लिक करके नेक्स्ट फॉरवर्ड जाएंगे और यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं लेंडर्स का डिटेल आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। इंस्टाक्रेड कार्ड आपको आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के तरफ से मिल रहा है। मुझे यहाँ पे जो इंटरेस्ट होगा वो 24% पर एनम होगा। हालांकि लगभग जो है सभी का यही इंटरेस्ट देखने के लिए मिलेगा आपको। अब करना है इसे एक्टिवेट करने के लिए केवाईसी। केवाईसी करने के लिए आपको यहाँ पे स्टार्ट केवाईसी पे क्लिक करना है और सबसे पहले तो अपना पैन नंबर डालना है। जैसे कि देख पा रहे हैं पैन नंबर अपना डालना है, अपलोड नहीं करना है, पैन नंबर सिर्फ डालना है। कंटिन्यू पे टैप करेंगे आप और यहाँ पे आपको पेपरलेस आधार कार्ड अपडेट करना है, वर्चुअल आधार कार्ड अपडेट करना है। जैसे ही पेपरलेस आधार कार्ड पे क्लिक करेंगे आप, अब आपको यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपको एक्सएमएल फॉर्मेट में ये एक आधार कार्ड जो है अपलोड करना है। जैसे ही आप यहाँ पे रिव्यू आधार कंस्टेंट पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर फीड करना है। आधार नंबर फीड करने के बाद ये कैप्चा जो है यहाँ पे इंटर करना है और सबमिट पे क्लिक करना है। ये ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट कर देगा जो है आपके आधार के वेबसाइट के ऊपर। वहां से एक OTP आपको रिसीव होगा, जो कि OTP आपको इंटर करना है। आधार लिंक मोबाइल नंबर पे ये OTP आता है। उसके बाद एक सिक्योर पिन कोड आपको देख पा रहे हैं, आपको फेस जो है यहाँ पे दिखाना है, सेल्फी लेनी है। प्रोसीड नाउ पे टैप करके जैसे कि देख पा रहे हैं, अब आपको यहाँ पे आपका आधार का पूरा डिटेल सामने में दिखाई देगा। उसे सिंपली कंफर्म करना है और नेक्स्ट फॉरवर्ड जाना है। नेक्स्ट फॉरवर्ड जाने के बाद आपका आधार और पैन कार्ड केवाईसी कंप्लीट हो गया। अब इंस्टेंट क्रेडिट लाइन अप्रूवल यानी कि करना है आपको ईमेल आईडी डालना है और आपको सिविल के लिए यहाँ पे एक्सेप्ट करना है और सबमिट करना है। अब आपका सिविल अगर ठीक है तो आपको लिमिट मिल जाएगा। मुझे यहाँ पे राइट now जो लिमिट मिला हुआ है वो बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये का मिला हुआ है स्क्रीन के ऊपर जैसे कि देख पा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे फर्स्ट टाइम जब आप शॉपिंग करेंगे तो आपको एक्टिवेशन फ़ी देना होगा, जैसा कि देख पा रहे हैं। फर्स्ट परचेज पे आपको पाँच सौ नवासी रुपये का जो है पेमेंट करना होगा। किसी भी तरीके का ज्वाइनिंग फ़ी नहीं है, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है ये ज्वाइनिंग फ़ी की तरह ही काम करता है। आपको फर्स्ट परचेजिंग में ये पाँच सौ नवासी रुपये पे करने होंगे। इसके अलावा आप कोई भी परचेजिंग करिए, आपको जो है यहाँ पे किसी भी तरीके का एक्टिवेशन फ़ी नहीं देना होगा। इसको एक्टिवेट करने के लिए फिनिश सेटअप पे क्लिक करना होगा आपको और एग्रीमेंट को एक्सेप्ट करना होगा। एग्रीमेंट को एक्सेप्ट करने के लिए OTP के जरिए वेरीफाई करना होगा और फिर आपको सेटअप करना होगा नैच एक्टिवेशन ऑटो डेबिट के लिए। जब भी आप यहाँ से इस इंस्टाक्रेड एप्लीकेशन से कोई भी प्रोडक्ट बाई करेंगे तो वो ऑटो डेबिट कैसे होगा उसके लिए आपको अपना नैच एक्टिवेशन देना है ऑटो डेबिट के लिए। स्टार्ट पे सिंपली क्या टैप करेंगे और यहाँ पे आपको अपना बैंक नेम पहले चूज करना है, बैंक चूज कर लेना है, बैंक अकाउंट डिटेल फीड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको अपना आईएफएससी कोड डालना है, कंटिन्यू पे टैप कर लेना है। ऑलरेडी अपने अकाउंट होल्डर का नाम पहले ही डाल दिया है। अब इसे कंप्लीट करेंगे, कंटिन्यू पे टैप करेंगे, आपको अपने बैंकिंग डिटेल से जो है उसे एक्सेप्ट करना होगा, कंफर्म करना होगा, अप्रूवल देना होगा। उसके बाद सिंपली आपका ये एक्टिवेट हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं आप। आपको किसी भी तरीके का एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंटेशन नहीं करना होगा। तो कुछ ये तरीका है InstaCred EMI Card को एक्टिवेट करने का। अब जैसे ही एक्टिवेट हो जाता है, अब इसे शॉपिंग कैसे करेंगे आप, तो सिंपली स्टार्ट शॉपिंग पे क्लिक करेंगे आप और ये रीडायरेक्ट कर देगा इंस्टाक्रेड के वेबसाइट के ऊपर, जहां पे एक बार और OTP के जरिए वेरीफाई कर लेना है। और यहाँ पे इतने सारे मर्चेंट है, वहाँ पे आप प्रोडक्ट को बाई कर सकते हैं। फ्लिपकार्ट और अमेजोन में अगर आपको प्रोडक्ट बाई करना है तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको वाउचर बना लेना होगा और उस वाउचर को चेकआउट के समय, पेमेंट करते समय इन दोनों वेबसाइट के ऊपर इस्तेमाल करना होगा। तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे ले सकते हैं InstaCred EMI card instantly कुछ मिनटों के अंदर में। अब अगर इस कार्ड को लेना चाहते हैं तो एलिजिबिलिटी की अगर बात कर ले तो सिंपल सा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, आपके पास इनकम का सोर्स होना चाहिए, सिविल स्कोर आपका ठीक होना चाहिए, आपके पास सेविंग अकाउंट के साथ इंटरनेट बैंकिंग होना चाहिए। उसके बाद आपका जो उम्र है, एज है, वो कम से कम 21 ईयर होना चाहिए, मैक्सिमम 55 ईयर्स तक है तो आप लोन अप्लाई कर सकते हैं। आधार पैन कार्ड चाहिए होगा, आधार लिंक मोबाइल नंबर चाहिए होगा। बस कुछ ये आसान से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और इंस्टेंटली InstaCred EMI Card आप ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आई हो प्लीज़ लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो से संबंधित किसी भी तरीके की क्वेरी के लिए आप मुझे नीचे लिख सकते हैं। कोशिश करूंगा कि आपके उन क्वेरीज को सॉल्व जरूर करूं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।